I'm finally facing it all, Fearless Good morning people, what's up, welcome back to the session by Gang with Gaurab So, आज की वीडियो होने वाली है, बाइक लॉक्स के ओपर वह वले लॉक्स नहीं जो बाइक के साथ मिलते हैं As accessories आप जो लेते हैं, ये वीडियो उन लॉक्स के बारे में होने वाली है किस तरह के locks available हैं मार्केर में, किस तरह के आप ले सकते हैं और किस तरह की motorcycle और scooter पे किस तरह के locks चल जाते हैं मेरे accessories वाली वीडियो में भी मैंने locks का जिकर किया था और बोला था कि extended वीडियो एक अलग से आएगी locks के ओबर सो आज वही वीडियो बनाने का टाइम आ गया है और अगर आपने हो accessories वाली वीडियो नहीं देखी है तो यहीं कहीं पर उसका link आ रहा होगा यह वीडियो मैंने काफी टाइम पहले promise की थी बट मैं बीच में उसके बारे में भूल गया था क्योंकि content और काफी सारा हो गया था बट recently ही मेरे घर के पास किसी की bike हो गई चोरी तब मुझे यह वीडियो का फिर से याद आया और कुछ पार्ट मैंने इसका पहले record करके रखा हुआ था बट बाकी का आज हम कर लेते हैं बेसिक locks की बात करूँगा मैं जो की affordable भी हो और सबी लोगों की reach में हो ताकि जाद से जाद लोग उसे use कर पाएं सबसे पहला लोग आता है आप shock absorber लोग बोल लीजियो उसको कुछ लोग U-lock बोलते हैं कुछ लोग band lock बोलते हैं कुछ लोग bike lock बोलते हैं बहुत सारे नाम से इसे बुलाया जाता है ओल्दो इसे पैचानना काफी easy है और आप लोगोंने बहुत सारे motorcycle पर यह लगा हुआ देखा होगा तो आज जो भी मैं locks लिखाने वाला हूँ यह सभी अच्छी कंपनियों के हैं ब्रेंडड नहीं है बहुत जादा कोई high end product नहीं है दोनों के दोनों ही 250 रुपीज के अंदर आपको मिल जाते हैं आज basically मैं 2 locks बताने वाला हूँ सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शोक अब्सॉर्बर lock की यह आता है around 250 रुपीज के city to city vary करेगा थोड़ा बहुत pricing मेरी city में open market में 250 रुपीज का सेल हो रहा है अच्छी quality वाले की में बात कर रहा हूँ नकली वाले तो आपको और भी सस्ते शायद मिल जाने चाहिए इसके अंदर सबसे पहले आता है आपका main mechanism जो कि आपके shock absorber के उपर लग जाएगा उसके बाद आपको मिलती है इसके साथ दो कीज और तीसरे नमबर पर आपको मिल जाता है एक U-shape का rod और यही वो चीज है जिसके वाज़ से आपका टायर लोग हो जाता है और कोई भी चोर उसे चुरा नहीं पाता है फोर्थ एक यह रबड के पैड से मिल जाते है आपको जो की लगेगे आपके क्लैम्प और जो आपका main unit है उसके बीच में ताकि वो shock absorber के उपर से slip ना हो सो अब देख लेते हैं कि यह काम किस तरीके से करता है जो आपका main unit है इसके अंदर आपको दो तरफ से hole मिलते हैं इसके अंदर आप यह यू रोड इंसर्ट कर सकते हैं सबसे पहले है उपर की तरफ से जब भी आपको लोग यूज नहीं करना है तो आप उपर की तरफ से उसे डाल के अपने बाइक के shock absorber के साथ लागा हुआ छोड सकते हैं और सेकिंड तरीका है आप निकाल के दूसरी साइड जाके shock absorber के अंदर से horizontally इसे connect कर सकते हैं आपकी बाइक के आगे वारे टायर के बीच में से निकर जाएगा यह और टायर आगे पीछे नहीं हो पाएगा जिसके वाज़े चोर आपकी बाइक चुरा नहीं पाएगा यह बहुत ही simple सा mechanism है और इसको install करने कुछ hardly 5-7 मिनिट लगते होंगे और जहां से आप लेंगे शायर वो free of cost भी करवा ही दे और अगर आपको करवाना भी पड़े तो 10-20 रुपे में यह हो जाना चाहिए install दो से तीन साल पहले यह कंपल्शन कर दिया था हर्याना आर्टियो ने कि अगर आपकी बाइक के साथ आप शौक अब्जॉर्बर लॉक नहीं लेते हो तो आर्टियो उस बाइक को पास नहीं करता था यह आजकल ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है बट स्टिल यह एक अच्छी ए प्रॉब्लम है कि इसे बार बार निकालना उसके बार दूसरी तरफ से डालना और तो सिर्फ एक ही मिनिट लगता है बट बहुत लोगों को यह भी टाइम कुछ जादा लगता है बट स्टिल अगर आपकी बाइक में डिस्क ब्रेक नहीं है तो आपके पास एक लोगता यही अब सेके नमबर जिन लोगों की भी बाइक या स्कूटर यह वाला जो मैं लॉग बता रहा हूं यह बाइक और स्कूटर दोनों में लग जाएगा बट सिरफ और सिरफ एक शर्त है कि आपकी बाइक और स्कूटर में डिस्क ब्रेक होनी चाहिए और वो लॉग है यह वाला दिक ब्रेक लॉग कुछ легna नाम सुना हो कुछ लोगों नाम ना सुना हो कुछ लोग शाहिए पहली वारिव से देख रहे हो बट सिल यहमेने लिया था लास्ट ये जो मैं अपनी मंटर सॉइकल ली ती прим ! मैंश का चाहिए ऊश्य कर पा रहा हूं और लास्ट ओ्मोंस्ट क एक साल से उपर हो गया मुझे यूज़ करते हैं और आज तक कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है और दो कुछ लोगों ने मुझे पता लगा था कि छेड़ने ही कोश्च करी थी मेरी मोटरसाइकल को बट स्टेल इस लॉक ने उसे बचा दिया और यह इतना ही आता है और यह इसे अधर को दो मोड्यूल मिल जाता है और एक यह पत्ती मिल जाती है आप इसे किसी भी नट में डालके मोटरसाइकल में टाइट कर सकते हैं तो आपकी यूज में जब यह लॉक नहीं हो तो आफ इस पत्ती के साथ इसे इस तरीके से लगा के छोड़ सकते हैं उल्दू मै चarnya मैं जो से पूर հीक कर लो किमिरे से अच्छ स maken करते हैं को समय में भॉक्षिया लाया है कि मेरी से लज्वास agus tểm मैं बाहरी करें लीता हुँ अगर वबग भी करके क्राते हैं तो यहति कॉलिटी यह 273 सब्सक्राइब होगा यह मैटल है मैटल तो नहीं कंप्लीट बट यह किसी चीज़ का एलॉय है मैंने कुछ घटिया वाले भी देखे दे अरांड भी 200 रुपीज की मिल रहे थे वह आपके चौक मिट्टी कुछ ऐसे सीरमिक टाइप का कुछ ऐसा कुछ मैटीरियल था इससे वह बने हुए थे जो कि यहां पर पत्ती फसाते ही यहां पर कर देंगे तो यह अलग हो जाता था बट इसमें ऐसा नहीं है यह काफी अच्छी क्वालिटी गाई यह एक अलॉय है मैटल एलॉय है सो इसलिए कहता हूं कि जब भी लें अच्छी चीज लें ब्रेंडिड लें 50-600 रुपे का फर करने है और इसे आप इस तरीके से करेंगे ट्विस्ट तो यह लॉक मेंगानिजम बाहर निकलाएगा और आपकी यह चीज हो गई रिलीज अब मैं आपको दिखा देता हूं कि इसके अंदर चीज क्या है अगर आपको दिख रहा होगा यह इसके अंदर से एक पिन आ रही है यह पिन तो आपको यह दिख रहा होगा कि इसके अंदर से पिन आ रही है जो कि कलच करेगी आपकी डिस्क ब्रेक के किसी भी होल को तो आप डिस्क ब्रेक के किसी भी होल के अंदर डालके इसे इस तरीके से प्रेस कर सकते हैं और यह वहीं पर सेट हो जाएगा और उसके बा जादा आपकी movement पाई, की नहीं हो पाई, मुचोर इसे नहीं चुरा पाएगा, इसका थोड़ की नुकसान है, कि अगर किसी ने जादा ही कुछ जबरदस्ती करने की कोशिश करी, तो जादा से जादा आपकी disk brake मेंट हो सकती है, अल्दो वो भी नहीं होनी चाहिए डिस्क प्रेक की क्वालिटी काफी हाई होती है बट सेल अगर थोड़ी सी भी मुवमेंट आउट हो गई थोड़ा सा भी बैलन्स आउट हो गई आपकी डिस्क का तो वो आपके पूरे के पूरे ब्रेक पैड्स को गिस देगी तो इसलिए आप अमेशा चेक कर लें आपकी डिस्क प्लेट के अलावा आपका ज्यादा नुपसान नहीं होना चाहिए और ये कैरी करना बहुत एज़ी है और आप मुल्टिवल वाइक्स में यूज कर सकते हैं इसे पैले वाला मैंने लोग बताया था अगर आपने एक बाइक पे इंस्टॉल कर दिया तो वह उसी बाइक पे रहेगा आप बार बार उसे खोलने तो वाले नहीं हो तो इसमें ये प्रॉब्लम है बड़ जब भी मैं कोई भी अपनी बाइक के स्कूटर बाहर लेके जाता हूं जहां पर मुझे ज्यादा दिर के लिए रुखना पड़ता है इसे लगाना बहुत इजी है विदिन त्री टू-फॉर सेगें ये लग जाता है थो पहले वाला लॉक मैंने बता है था और ये लग जाता है और बाइक में पहले वाला लॉक बाइक में लग बाता है स्कूटर में लगाने का उसे कोई ऑप्शन नहीं है और दो कुछ छोटे वाले भी आते होंगे बट स्टेल अब ये मैं बता देता हूं ये ब्रैंड है कुछ पवना और ये ब्रैंड में काफी टाइम से देख रहा हूं और मैंने एक साल होगे यूज भी किया और क्वालिटी वाइस बहुत मस्ट चीज बनाता है रची ब्रैंड की मिल जाती है तो और किसी ब्रैंड की लें लीजिए फटाइक को नहीं मिलती आ तो ये मैंने डेली से लिया था यह मैंने लोकौल मार्केट में मुझे कहीं भी अपने शहर में नहीं मिल Do सो मैं आपको recommend करूंगा कि भईया डेली में ने जनक पूरी की market से लिया था कवरोलभभवाली मार्केट में भी आपको छाना चाहिए बस अच्छी quality का लेना मैं आपको बारबार यही चीज बोलूँगा hos की अच्छी क्वालिटी का लेना और अगर आपको कोई ब्रैंड और ना मिले तो यह प्रैंड की डिमांड करना तो कहीं ना कहीं तो आपको मिले जाएगा और डिस्क ब्रेक लॉक्स में काफी सारे अलग अलग अप्शन्स अवलेबल हैं, इसमें काफी महेंगे वाला ऑप्शन पान से साथ अजार रुपे के आसपास का जिसके अंदर वो अलाम बजने लगता है अगर आपकी बाइक के कोई हाथ लगाता है तो बट स्टिल नॉर्मल लोग इतना नहीं करने वाले हैं तो यह दो डाइसो रुपे का 250 रुपीस का मैंने लिया था लास्ट यह 250 से 300 रुपीस और इसी तरह के और कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब और एक स्पेशल मेंशन किसी भी तरह की टू विलर रिगार्डिंग कोईरी के लिए आप मुझे डीम कर सकते हैं मेरी इंस्टाग्राम आइडी यही कहीं पे फ्लेश हो रही होगी so as always ladies and gentlemen until we meet next time I am Gaurav Kartpal and I will see you later